मॉर्निंग बच्चो, क्लास 7th की मैश की क्लास में आप सब का स्वागा थे बच्चो, और हम पढ़ रहे थे, 21-21 जिकरित अभ्यास 7A हम लोगों ने खतम कर लिया है और अभ्यास 7B जो हैं हम लोगों ने स्टाट कर दिया था जिसमें हम लोगों ने प्रतिलोम समानुपात के बारे में प्रशन हल किये हुए हैं तो question number 5 तक के प्रशन हम लोगों ने हल किये हैं बच्चों और इसके आगे के प्रशन हमें हल करने हैं तो आईए बढ़ते हैं आज अपने अभ्यास 7B के question number 6 की ओर छटवा कोशन है बच्चों एक मोटर कार एक स्थान से दूसरे स्थान तक 40 km प्रति घंटा की चाल से चल कर 3 घंटे में पहुँचती है यदि वह 30 km प्रति घंटे की चाल से चले तो वह कितने घंटे में पहुचेगी तो हमें ग्याद करना है कि वह कितने घंटे में जो है वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचेगी देखते हैं से कैसे हाल करेंगे बच्चो जो बच्चो हमें ग्याद करना है प्रिष्ण में उसे हम सबसे पहले मान लेंगे तो इसमें प्रश्ण में पूछा गया है कि वह कितने घंटे में पहुचेगी तो माना कार जो है वो यक्स घंटे में पहुचेगी तो सबसे पहले लिखिए माना कार यक्स घंटे में एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुचेगी ठीक है अब प्रश्ण में बच्चों दो चीजे हमारे पास दी हुई है चाल दिया है और समय दिया है तो हमें यह लिखना है चाल हो गया ठीक है यह किलोमेटर प्रति घंटा दिया हुआ है चाल और यहां पर समय दिया हुआ है ठीक समय जो कि घंटे में दिया हुआ है समझ में आ रह इसके बाद फिर पूछा गया है क्या आगर 30 सो 30 खन्टे की is almost 30 फिर फिर 10 लुबतो किम चाकि ऐबसातने का टëकर बा diaphrag लग सी नकाइज वाट-वाद उसित गचल arqu tua क्योंगी पर आपि लिखने का तरीके क्या होगा पुण 802 पास 2020 से घर नागेगा फिर नीचे से उपर गी हो यानि यक्स अन्पाते 3 ठीक है समझ में आ गया आप इसको जब हल करेंगे दो बाहा पदों का गुड़नफल हो गया मद्दबदों के गुड़नफल के बराबर होगा तो क्या हो जाएगा चालिस गुणह 3 एकल ता अब चालिस गुणह 3 कितना ओजाएगा तो एकस बराबर पहले लिख लेते चालिस गुणह 3 डिंक टीक ऑइकस को इधर रख का 6 0 gentai कॉज़निक थीं का मना था एच कार यक्स घंटे में जो है एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुचेगी तो यक्स बराबर चार घंटे हो जाएगा समय पूछा था ना समय हमें ग्याद करना था तो उत्तर आप अलग से लिख दीजिएगा अत्य है कार जो है वह चार घंटे में एक स्थान से दूसरे स्थान पर से दूसरे स्थान पर पहुचेगी पर पहुचेगी ठीक है यह आपका उत्तर हो गया समझ में आ गया होगा आपको आए बढ़ते हैं कोशन नंबर सेवन की ओर साथवा कोशन है बच्चो एक किले में 700 ग्राम प्रती दिन प्रती सिपाही के हिसाब से 42 दिन का भोजन है यदि प्रती दिन का भोजन 600 ग्राम प्रती सिपाही कर दिया जाए तो भोजन कितने दिनों के लिए परियाप्त होगा ठीक है तो अब इसको भी कैसे हल करेंगे बि यक्स दिनों के लिए दिनों के लिए पर्याप्त होगा अब इसके बाद फिर यहां पर जो जो चीजे दी हुई है मात्रा हमारे पास में दी हुई है किसमें ग्राम में और क्या दिया हुआ दिन किते दिन चलेगा भूजन मात्रा दी है 700 ग्राम तो 42 दिन चलता है अगर मात्र 600 समान उपाते नीचे से उपर की और यानी एक समान उपाते 42 ठीक अब इसको आफ हल कर लिजेगा अंत बदों का गुड़न फल जो है वो मद्द बदों के गुड़न फल के बराबर होता है तो बन जाएगा आप लोगों से हल करते हुए इसको आफ हल करिएगा ठीक तो यह से 8 गंटे में भरा गया हो तो दूसरे नल से 1 कितने लीटर पानी भरा हो तो घ्यात करना है कि लिए देख लेते हैं lookin apps करना है तो और सबसे का लिए वो यह दूसा मानना दूसरे नल प्रति घंटा कितना पाणी भरा तो मारा दूसरे लिए ऐस के लिटर प्रति घंटाब आ सक्वाए है, जो प्रशं कोषा गाँ, उसी को the we have और हमारे पास जो चीजे दील हुई है कीStat, उसे लिखका लेज़ है जलोज्च क्या है समय दिया हुआ हुआ है और साथ ही साथ कर दीया हुआ है मात्र दी उज लीटर प्रति घंटा समय कितना दीँटा द्ब भरता है तो एक घंटे में चैसोचालिस लीटर भरता जब 10 घंटे का समय लगता है तो 10 घंटे में कितना 640 लीटर अब इसके बाद फिर यहां पर 8 घंटे में कितना लगेगा यहां पर निशान ध्यान दीजेगा यह उपर से नीचे से उपर है उसी तरीके से हल करना है अंति पदों का गुड़न फल बाहर पदों के गुड़न फल के अंति पदों का गुड़न फल जो है मद पदों के गुड़न फल के बराबर होता है तो क्या हो जाएगा बच्चों 10 गुड़े 640 बराबर 8 गुड़े एक्स तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा 10 गुड़े 640 ब ने कितना पानी भरा तो यक्स लीटर की जगे हम क्या लेखेंगे 800 लीटर प्रती घंटा जो है वो पानी भरा लिख लेंगे उत्तर अलग से अता है दूसरे नल ने तर प्रती घंटा भी लिख दीजे अता है दूसरे नल ने 800 लीटर प्रती घंटा पानी भरा ठीक है आपका उत्तर हो गया ठीक आंसर हो गया आएए बढ़ते आगे नेक्स्ट कोश्चन नौवा है एक छात्रा वास में 300 छात्रों के लिए 15 दिनों की रासन सामागरी फ्लब्द है यदि आवकास के कारण 200 छात्र बाहर चले जाएं तो वैसामागरी कितने दिन तक चलेगी ठीक है तो यहां पर जो चीज पूछा गया है कि वैसामागरी कितने दिन तक चलेगी उसे हम क्या कर लेंगे माल लेंगे ठीक है तो माल लेंगे कि यक्स दिन तक चलेगी तो चात्रों की संख्या ठीक है पहले कितनी दीवी है तीन सो दीवी फिर प्रश्ण कह रहा है यदि आवकास के कारण दो सो चात्र बाहर चले जाए तो आवकास के कारण बाहर जाने वाले चात्रों की संख्या कितनी है बच्चो दो सो प्रश्ण में दिया हुआ अवकास के कारण बाहर जाने वाले चात्रों की संख्या फिर इसके बाद क्या कह रहा है तो अब तीन सो थे दो सो चले गए तो कित्ते बचे सेस तो सेस चात्र कित्ते है तीन सो में से दो सो घट जाएंगे यानि किते चात्र बचेंगे सो चात्र अब ये कह रहा है प्रश्ण कि वह सामागरी कितने दिन तक चलेगी यानि सो चात्रों के लिए जो है भूजन सामागरी कितने दिन के लिए चलेगी तो अब हम मानेंगे कि माना सो चात्रों के लिए भूजन सामागरी यक्स दिन चलेगी तीक है अब कुछ नहीं करना बस जो चीजे दी हुही है यहाँ पर छात्र संख्या दी हुही है और यहाँ पर किते दिन चलेगी सामागरी वो दिया हुआ है तो यहां 300 जब 6 थे तो कितने दिन चलती थी 15 दिन चलती थी और प्रिश्ण के अनुसार और इसके बाद जब 100 चातर बचे हैं तो कितने दिन चलनी वह हमें ग्याद करना है तो इसके बाद फिर तिर्ट का निशान उल्टा लगेगा अब 300 अनुपाते 100 समानुपाते क्या हो जाएगा बच्चो यक्स अनुपाते 15 तो अब यह कर देना है आपको यह तो आपको यादी हो गया होगा कि जो अंतिम पद है उनका गुणन फल जो है मद्य पदों के गुणन फल के बराबर होता है तो क्या जाएगा बच्चो यहां पर तीनसो गुणे 15 ब़राबर सव गुणे यक्स तो यक्स ब़राबर क्या हो जाएगा तो गुणे 15 बटे सव ठीक है दिरोजोडो कैंसेल हो गया पंदरा थी 45 यहनई 45 दिन चलेगी सामानुदी ठीक है तो अत्य है उत्तर अपलग से लिग दीजिएगा यह उत्तर है हमारा अ आता है सवच हात्रों के लिए भोजन सामग्री 45 दिन चलेगी ठीक है यह हो गया उत्तर हमारा समझ में भी आ गया होगा बच्चों आप लोगों को आए आगे बढ़ते हैं कोशन नमबर 10 की और 10ंब कशन है चाल 4mm 30e की चल से टेंप 750 खंट में घंत g смотреть है mm यह इसरी समान आछा यहक्त लेना है तो आए देख लेते हैं में ज्याक्तर है चुपरसन में पूछब आन्य हैं इसे में यक्स मानना तो पुछा है लिए त्ट में पहुचा है कि यहां पर चाल दी हुई है ट्री को साहसाथ, किया दिया हुआ समय किती देल में पहुचाईगे इन गंटे में भा इंग चाल horr 시틀 में 400 दी चाल कियों का दिया हुआ समय, ँचल 5 स ए उट पांच भाले तो समय यह व so रिखें, यह को आपने जेया है। इसको आप हल कर लिजे गंध्वडों गुडण फल मत्वड़व के बराबर है इसके हल करके आप इसका आंसर निकाल लीजेगा बन जाएगा आपसे आगे बढ़ते कोशन नमबर 11 की ओर ग्यार्वा कोशन है दो कुसल स्रमिक या तीन अकुसल स्रमिक एक काम को बीज दिन में कर सकते हैं तो छे कुसल स्रमिक और एक अकुसल स्रमिक उसी काम को कितने दिनों में कर सकेंगे ठीक है तो आईए देखते हैं सवाल को कैसे हल करना है प्रिश्ण में दिया है बच्चों दो कुसल स्रमिक तीन स्रमिकों के बराबर है तो क्या लिखेंगे दो कुसल स्रमिक किसके बराबर है तीन स्रमिकों के तो एक कुसल स्रमिक किसके बराबर होगा कि प्रिस्ट में पूछा है ना एक कुसल स्रमिक भी लिया है तो तीन बटे दो स्रमिकों के ठीक है अब यहाँ पर छे कुसल स्रमिक बराबर क्या हो जाएंगे कुशल तीन बटे दो गुणे च्छे दो एकम दो ते चेकल टू नौ स्रमिक के बराबर हो जाएंगे ठीक है अब यहाँ पर प्रिस्ट में है कि छे कुसल स्रमिक और एक स्रमिक उसी काम को कितने देन में करेंगे तो प्रशना नूसार प्रशना नूसार ठीक है प्रशना नूसार क्या कह रहा है छे कुसल स्रमिक और एक स्रमिक यहनी एक स्रमिक छे कुसल स्रमिक कितने स्रमिक के बराबर है कुल्टू क्या हो जाएगा नौ स्रमिक के बराबर है और एक स्रमिक और हो जुड़ जाएगा प्लस वन स्रमिक ठीक है तोटार हो जाएगा बच्चों दस स्रमिक ठीक है अभी यह हो गए हमाई पास में द्रस्रमिक अब हम माल लेंगे बच्चों कि माना दस स्रमिक उसी काम को यक्स दिन में करते हैं करते हैं तब प्रश्ण क्या कर रहा है स्रमिक है हमारे पास में ठीक है और यहां पर दिन है तो यहां पर तीन स्रमिक करते हैं बीस दिन में तो दस स्रमिक किते दिन में करेंगे यहां पर यक्स हमने माल लिया है कुछ नहीं करना है बस तीर का निशान लगाया क्या बन जाएगा हमारा तीन अनपाते दस अबान उपाते यक्स अनपाते बीस ठीक है तो यह क्या हो जाएगा इस तरीके से हो जाएगा तीन गुले बीस बराबर 10 गोणे यक्स घिके यक्स बराबर क्या हो जाएगा तीन गुले बीस बटे 10 तो कैंसे होâte तीन दूनी 6 यक्स कमान कितना आगया? 6 दिन तो यह 6 दिन हो गया आप उत्तर अलख से दिल लिख दीजेगा आता है छै कुसल स्रमिक वा एक स्रमिक यही था ना छै कुसल स्रमिक और एक स्रमिक यानि दस स्रमिक जुसको हमने माना था छै कुसल स्रमिक वा एक स्रमिक काम को उसी काम को छै दिन में करेंगे करें गे यह होगे आपका आंसर ठीक है तो समझ में आ गया होगा बच्चों आपको अब आगे बढ़ते हैं कोशन नंबर 12 की ओर बारवा कुशन है एक चीटी की लंबाई 4 मिली मीटर तथा एक तिद्दे की लंबाई 4 सेंटी मीटर है तिद्दे और चीटी की लंबाई में अनुपात बताईए ठीक है तो पहले हमें तिद्दे और चीटी की लंबाई में अनुपात बताना है घर में पाई जाने वाले छि सबसे पहले दिया हुआ चीटी की लंबाई तो लिखेंगे चीटी की लंबाई कोल्टू चार मिली मीटर ठीक है इसके बाद दिया टिद्डे की लंबाई तिद्डे की लंबाई कि तिद्डी होई है चार सेंटी मीटर चुकि एक सेंटी मीटर बराबर होता है दस मिली मीटर तो चार सेंटी मीटर बराबर किता हो जाएगा चालिस मिली मीटर ठीक है यहां पर चाहे तो आप लिख देजिएगा एक सेंटी मीटर बराबर 10 mm तो 4 cm और 40 mm के बराबर हो गया अब प्रस्न में कह रहा है कि टिड़े और चीटी की लंबाई का अनुपाद तो टिड़े और चीटी की लंबाई का अनुपाद कितना हो जाएगा 40 अनुपादे चार 40 अनुपादे चार छार छार कर जाएगा 4,4,4,4,4,4,4,4,0,4,4,3,4 से और 10 अनुपादे एख हो गया समझ में आया यह है तो यह हुई टिड़े चीटी और टिड़े की बात अब इसकी बात कह रहा है चिपकली चिपकली और मगरमच की बात अब हम करते हैं तो पुष्ण में चिपकली और मगरमच की भी बात की गई है आईए देख लेते हैं तो क्या दिया हुआ है चिपकली की लंबाई 20 cm ठीक है मगरमच की किती दी हुई है मगरमच की लंबाई कितना दिया हुआ बच्चों? चार मीटर चिक अब एक मीटर में कितने सेंटी मीटर होते हैं एक मीटर बराबर 100 cm होता है तो चार मीटर बराबर कितने हुआएंगे? 400 cm यहां लिख दीजेगा 1 m बराबर 100 cm ठीक है यहां पर सारे खतरनाग खतरनाग बच्चों इस पृष्टन में दिये गए हैं जिससे डर लगता है मुझे तो मुझे तो छिपकली से बहुत जादा डर लगता है तो आई इसके बाद से हम देखते हैं यहां पर मगरमच और शिपकली पूछा है शिपकली और मगरमच दिया तो है मगर पूछा है मगरमच और मगरमच और शिपकली की लंबाई का अनुपाद कितना हो जाएगा इसमें यह हो जाएगा हमारा 400 अनुपादे 20 ठीक है, इसको काटेंगे, 0-0 कर जाएगा, और यहाँ पर कितता जाएगा, 20 और एक है जाएगा, तो साथी साथ परंस्ट में पूछा गया है, क्या टिढ़े और चीटी की लंबाई का नुपात, चीटी की लंबाई का नुपात, में है तो यहाँ पर ध्यान दीजे बच्चों यहाँ पर 10 अनुपात एक आया यहाँ पर 20 अनुपात में नहीं है तो लिख दीजेगा अतह चीटी वाट टिड्डे की लंबाई लंबाई का अनुपात और मगरमच वाट छिपकली की लंबाई का अनुपात समानुपात में नहीं है में नहीं है समझ में आया न क्यों नहीं है यहाँ दा सन पात एक आया बच्चों यहाँ पर 20 अनुपात एक आया इसलिए यह क्या है इनकी लंबाइकान पाथ जो है वो समान पाथ में नहीं है ठीक है बच्चो तो बच्चो यहीं पर अपनी प्रिष्णावली यह 7B जो है आज खतम हुई और कल हम पढ़ेंगे आगे की प्रिष्णावली जो है वो 7C की और बढ़ेंगे और आज के लिए इतना ही बच्चो